नमस्कार दर्शकों, मैं कृति वढेरा जुड़ चुकी हूँ आप सभी के साथ परीक्षा संबंधित इस चर्चा के लिए। आने वाली 27 जनवरी को आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी देश भर के सभी विद्यार्थियों, सभी टीचर्स और सभी अभिभावकों से परीक्षा पर चर्चा करने वाले हैं और आज उसी से संबंधित एक कार्यक्रम हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं, जिसमें बहुत खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं। मैं आप सभी से परिचय कराना चाहूँगी। श्रीमती प्रीति जी हमारे साथ हैं, प्रैक्टिसिंग काउंसलर हैं। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपका।
नमस्कार। धन्यवाद।
हमारे साथ श्रीमती स्वाति चंद्रा जी भी हैं, आप भी प्रैक्टिसिंग काउंसलर हैं, आपका भी बहुत बहुत अभिनंदन आज की इस चर्चा के लिए।
नमस्कार, धन्यवाद।
और मैं आप सभी दर्शकों को बताना चाहती हूँ कि प्रधानमंत्री जी द्वारा बहुत से मूल मंत्र परीक्षा संबंधित दिए गए हैं एग्जाम वॉरियर नाम की उनकी किताब में, जिसको आज हम यहाँ पर चर्चा में आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो आ, मैं आपको बातचीत में लेकर आना चाहूंगी प्रीति जी।
जी।
आ, जैसा कि हम प्रधानमंत्री जी का कहना है कि ये परीक्षा जो है एक उत्सव है, एक त्योहार है, इसको हमें त्योहार के रूप में बनाना है।
जी। जी। जी।
तो आप क्या कहेंगी सभी दर्शकों और विद्यार्थियों के लिए इस बारे में?
जी। अ, इसमें मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो प्रधानमंत्री जी ने हमें बताया है कि हमें एक एग्ज़ाम जो हमारे लाइफ में हमने दिया है और अब हमारे स्टूडेंट्स they रहे हैं, तो उन्हें इसे उत्सव की तरह मनाना चाहिए। ये एग्ज़ाम जो बुक है एग्ज़ाम वॉरियर, वो ये बताता है कि इसमें एक मंत्रा है कि take exam as a warrior not as a worrier. हमें वरी नहीं करना चाहिए। तो ये इसलिए बताया गया है क्योंकि अ, मैम अगर आप देखें तो जब हम कोई भी होली, दशहरा या दिवाली हम जब उत्सव मनाते हैं तो हम बड़े प्रिपरेशन 3-4 महीने पहले से शुरू कर देते हैं और अ, कई बार तो हम दिवाली अ, उत्सव ख़त्म होते ही हम फिर वेट करते हैं कि अग, अगले साल आएगा।
जी।
तो उसी तरीके से एग्ज़ाम को भी हमें उत्सव की तरह मनाना है और इसकी प्रिपरेशन हम अपने साल भर अपने पूरे टीम मेंबर्स के साथ कर रहे हैं। जैसे हमारे टीम मेंबर्स होते हैं हमारे पेरेंट्स, हमारे टीचर्स, हमारे स्कूल मैनेजमेंट, स्कूल काउंसलर, सारे अभिभावक जो हैं एक साथ जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल।
तो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ये बताते हैं कि हमारे बच्चों को अगर हम ये सिखाएं कि हमें ये परीक्षा, ये एक परीक्षा स्कूल के ही नहीं है, हम तो लाइफ में रोज़मर्रे में परीक्षा दे रहे हैं।
बिल्कुल।
तो इसे अगर हम उत्सव की तरह लें तो हम ये लाइफ स्किल में सीखते हैं कि हमें जो है हमारा डिसीजन जो हम लेते हैं एग्ज़ाम में वो बहुत अच्छा होगा। और उसके लिए हमें विभिन्न प्रकार का प्रिपरेशन करना चाहिए, जहाँ हमें पेरेंट्स, हमारे टीचर्स हमें इसको साथ में आ, साथ देंगे। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट मंत्रा है कि वो कि हमें कभी भी ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए, हमें शाइन करना चाहिए। और शाइन करने के लिए उन्होंने बड़ा अच्छा इस एग्ज़ाम वॉरियर में लिखा है कि play is shine, you know playing is very important. तो हम जब एग्ज़ाम कर रहे हैं तो ये नहीं कि हम केवल 24 घंटा पढ़ाई कर रहे हैं, हम पढ़ाई के साथ साथ और क्या-क्या कार्य कर सकते हैं वो सारा इस एग्ज़ाम वॉरियर पे लिखा है।
बिल्कुल। आपके साथ हम और आगे चर्चा में शामिल करेंगे उन सभी प्लेफुल एक्टिविटीज के जरिए कैसे एग्जाम पे हमें पकड़ बनानी है।
जी।
चर्चा में शामिल करना चाहूंगी स्वाति चंद्रा जी आपको, तो क्योंकि एकेडमिक्स की बात है, परीक्षा की बात है, तैयारी करनी है, पढ़ाई करनी है, तो क्या वो स्टडी हैबिट्स हैं जो अपनानी होंगी एग्जामिनेशन के इस टाइम में ताकि रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ पाए?
जी। देखिए, अभी जैसे आप लोग डिस्कशन कर रहे थे, प्रीति मैम के साथ भी आप डिस्कशन कर रही थी और एग्ज़ाम वॉरियर की बात आई है, तो एग्ज़ाम वॉरियर में भी ये प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि little things matter, observe your exam discipline.
जी।
तो कहीं भी लाइफ में हमको डिसिप्लिन की ज़रूरत होती है। जब हम इस एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं तो हमें अपने आप को डिसिप्लिन में लाना होगा, उसके लिए हमें अपनी हैबिट्स में कुछ चेंजेस करने होंगे। तो जैसे कि हम हम स्टडी करने जा रहे हैं तो हमारा कमरा कैसा है, क्या वो प्रॉपरली नीट एंड क्लीन है, वहाँ पे लाइटिंग कैसी है, किस तरीके की किताबें तो नहीं फैली हुई हैं, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, जिस बेड पे पढ़ रहे हैं उसमें सारी किताबें फैला ली हैं। तो सबसे पहली बात तो ये ध्यान में रखनी है कि बेड पे नहीं पढ़ना है, क्योंकि बेड पे जब हम पढ़ते हैं तो हमारी एक टेंडेंसी होती है सोने की, क्योंकि हमारा एसोसिएशन है बेड के साथ स्लीप का, तो बेड पे हम पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिकली नींद आएगी, इसलिए हमको वो आदत चेंज करके टेबल चेयर पे लेके आना है।
करेक्ट। जी। जी।
दूसरा ध्यान हमको रखना है कि जब भी हम पढ़ने के लिए बैठें तो हम एक अपना स्पेसिफिक टारगेट लेके बैठें, और टारगेट लेने के लिए हमें अपनी क्षमताओं को ध्यान में रखना है कि हमारी कितनी क्षमता है, हम कितना कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा रख लेंगे तो हम अपना एफर्ट पूरा नहीं डाल पाएंगे, और बहुत कम रखेंगे तो हम अपना जितना हमारी क्षमता है हम उतना भी नहीं करेंगे। तो अपनी क्षमताओं को पूरा ध्यान में रखते हुए हमें अपना टारगेट सेट करना है। तीसरी चीज़ आती है ईटिंग हैबिट्स की। तो हमें जब खाना है तो हम इतना खा के बैठें कि हम सफिशिएंट, हमारा जो पेट है वो भरा हुआ हो, बहुत ज़्यादा भी ना भरा हुआ हो और बहुत कम भी ना भरा हुआ हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा भरा होगा तो नींद आएगी और कम भरा होगा तो भूख लगेगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिस पे हमको थोड़ा सा चेंज करना है। साथ ही एक आजकल गैजेट्स की भी बहुत बात आ जाती है उसमें कि हमको गैजेट से भी थोड़ा-सा बच के रहना है। गैजेट्स को हम अपने कमरे से बाहर रखें जब हम पढ़ रहे हैं तो।
बिल्कुल, यकीनन। तो देखा दर्शकों आपने कि कैसे हर चीज़ का संतुलन बनाना है, चाहे वो आपके खाने की आदतें हैं, चाहे पढ़ने का समय है या आपके आसपास आपकी स्टडी टेबल किस तरह से आपको तैयार करनी है, गैजेट से कैसे दूर रहना है, तो इस सब का संतुलन बनाना बहुत ज़रूरी है इस एग्जामिनेशन के समय में, परीक्षा के समय में। तो हेल्दी हैबिट्स एक बहुत बड़ी चीज़ है प्रीति जी, आप और हम चर्चा कर रहे थे, तो क्या है ये हेल्दी हैबिट्स जो हमारे विद्यार्थियों को और उनके अभिभावक को ध्यान रखनी है इस परीक्षा के समय में जो अपनानी है, प्लीज़ बताएँ।
जी। जी। अ, जैसे अभी स्वाति मैम ने बताया कि ईटिंग हैबिट्स, ईटिंग हैबिट बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी इस पे बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। जैसे अभी उन्होंने एक पार्टी किया था अपने सारे मंत्रियों के साथ और उसमें उन्होंने होल ग्रेन्स का इम्पोर्टेंस बताया था। तो ये चीज़ हमारे स्टूडेंट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि स्वादिष्ट खाना, जैसे जंक फूड में स्वाद आता है तो उस स्वाद की तरफ थोड़ा ज़्यादा बढ़ते हैं, तो वहाँ पे उनको थोड़े अपने स्वाद के लिए रोकना है और थोड़ा-सा अभी अपने मम्मी के बनाए हुए खाना पे ज़्यादा ध्यान देना है।
बिल्कुल।
और जैसे अभी सर्दी के दिन है तो तिल के लड्डू, गोंद के लड्डू, ये बच्चों को ताकत देगा। उनके जैसे गोंद के लड्डू में बादाम होते हैं, काजू होते हैं, जो हम कहते हैं कि ये बहुत न्यूट्रिशनल फूड है, तो इनको सेवन करना चाहिए। साथ में जैसे वो स्वाति मैम बोल रही थी कि हल्का फूड खाएं, तो सुबह के नाश्ता में रोज़ पराठे के बदले आप बेसन का चीला, मूंग दाल के चीले ऐसे खा सकते हैं, ये सारे आपके। और अगर थोड़ा चेंज करना है थोड़ा स्वाद के लिए तो आप वेज बिरयानी खा लीजिए, वेज पुलाव। तो इन सारे चीज़ में आपको न्यूट्रिशनल वैल्यू मिल रहा है।
जी। करेक्ट।
दूध ज़रूर पिएँ, बहुत बच्चे दूध से भागते हैं, तो दूध को आप कभी सुबह पी सकते हैं उसमें हल्दी डाल के। तो ये सारी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है एक ईटिंग हैबिट। इसी के साथ मैं जोड़ना चाहूँगी हेल्दी हैबिट में कि नेचर वॉक, हमारे लाइफ में नेचर, जैसे मैम ने अभी कह रहे थे कि हमें गैजेट से दूर रहना है, तो कई बार क्या होता है जब बच्चे पढ़ाई करते हैं तो पूरे टाइम तो पढ़ाई नहीं कर सकते, वो शॉर्ट ब्रेक लेंगे, शॉर्ट ब्रेक लिए और बीच में थोड़ा सा लॉन्ग ब्रेक लिए। अब लॉन्ग ब्रेक में वो चाहते हैं कि जाके थोड़े गैजेट पे बैठ जाएं, थोड़ा सोशल मीडिया, टेलीविज़न पे।
जी।
अपने विद्यार्थियों को बताना चाहूँगी कि इसके बदले आप नेचर वॉक जाएं, क्योंकि नेचर वॉक में जब जब आप जाते हैं तो आप पॉजिटिव वाइब्स लेते हैं पेड़ पक्षियों से। और उस टाइम पे कई बार मैंने ध्यान दिया है कि कुछ बच्चे जब नेचर वॉक कर रहे हैं तो उस समय भी गैजेट के साथ वो ईयरफोन का इस्तेमाल प्रयोग करते हैं और गाना सुन रहे हैं।
<laughs> जी, जी।
तो प्लीज़ आप वो ना करें और नेचर पे थोड़ा ध्यान, क्योंकि नेचर आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करती है, आपकी जो मेमोरी है वो इन्हेंस करती है, जो आपके मेमोरी पावर बहुत रिटेंशन पावर चाहिए आपके पढ़ाई के लिए। तो ये सारे चीज़ जो हेल्दी हैबिट करें। और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इंटरनेशनल योगा डे मनाया है। आपके टीचर्स स्कूल में आपको योगा करवाते हैं, तो उसका प्रयोग आप दिनचर्या में ज़रूर लाएँ। ये आपको बहुत लाभदायक होगा आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए।
बिल्कुल लाभदायक होगा। देखिए विद्यार्थी जो हमें सुन रहे हैं, कैसे हर चीज़ का संतुलन बनाना है, चाहे वो खाना पीना है, चाहे वो नेचर वॉक है, मदर नेचर से खुद को जोड़ते हुए एक मानसिक संतुलन आपको अटेन करना है इस एग्जामिनेशन समय में, तभी आप अच्छे रिजल्ट्स पा पाएँगे। संतुलन की हम बात कर रहे हैं लगातार स्वाति जी, तो मानसिक संतुलन की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं एक परेशानी आती है विद्यार्थियों में कि इस समय को कैसे मैनेज किया जाए। तो क्या सुझाव हैं आपके टाइम मैनेजमेंट के लिए हमारे सभी दर्शकों और विद्यार्थियों के लिए?
बिल्कुल, किताब में भी मोदी जी ने ये मेंशन किया है कि do your best, take rest and it is your time, utilize it. तो ये आपका समय है, उसको आप किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। तो जब हम टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं तो हम नॉर्मली देखते हैं कि हम जो अपना शेड्यूल बनाते हैं वो जैसे स्कूल्स में होता है हम उसकी तरीके से बना लेते हैं, जबकि हम लोगों की अपनी इंडिविजुअल कैपेबिलिटीज़ अलग हैं, हमें वो चीज़ें ध्यान रखनी है।
जी।
तो सबसे पहले हमें सेल्फ अवेयरनेस की तरफ जाना है। सेल्फ अवेयरनेस की जब हम बात करते हैं तो यहाँ मैं कहना चाहूँगी कि प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि कम्पीट विद योरसेल्फ। आप अपना कॉम्पिटिटर आप खुद हैं, किसी से आप कम्पीट नहीं कर सकते कि कोई दूसरा बच्चा इतने टाइम में ज़्यादा पढ़ ले रहा है, आप नहीं पढ़ पा रहे हैं, या आप ज़्यादा पढ़ ले रहे हैं, दूसरे नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो हमें अपनी इंडिविजुअल कैपेबिलिटीज़ पे ध्यान रखते हुए अपना टाइम की शेड्यूलिंग करनी है। उसमें सबसे ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने पोटेंशियल्स पे ध्यान रखिए, किस समय आपका कंसंट्रेशन जो है वो अच्छा है, दिन का वो टाइम आप नोट करिए। तीसरी चीज़ आ जाती है कि आपका अटेंशन स्पैन कितना है, कितनी देर आप बैठ सकते हैं। इसके अलावा एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है वो ये है कि किस विषय में आपका इंटरेस्ट है। जिस विषय में आपका इंटरेस्ट है आप कहीं उस पर तो नहीं ज़्यादा टाइम दे रहे हैं। अक्सर ये होता है कि जिसमें इंटरेस्ट है बच्चे उसमें टाइम ज़्यादा लगा देते हैं और बाकी सब्जेक्ट निगलेक्ट हो जाते हैं।
जी।
तो यहाँ पे ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिन पे अगर हम मार्क करेंगे तो हम अपना टाइम ठीक तरीके से शेड्यूल कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अपना टाइम बनाएं। साथ ही आप अपने लिए रेस्ट का, जैसे कि कहा गया है कि take time to rest, rest ज़रूर करें। उसके लिए एक रिलैक्सेशन का मैम ने भी बताया है, नेचर वॉक के लिए मेडिटेशन की बात है और साथ ही एक सेल्फ अप्रिसिएशन की भी बात होती है।
जी।
हम दूसरे से तो अप्रिसिएशन एक्सपेक्ट करते हैं और दूसरे को नहीं पता कि हमने कितना एफर्ट किया है।
जी।
तो अपने आप को, अपने एफर्ट्स को अप्रिशिएट करना ज़रूरी है। सेल्फ अप्रेजल भी करिए। साथ ही
यकीनन सेल्फ अप्रेजल ज़रूरी है स्वाति जी, पर अब क्योंकि आपने रेस्ट की बात की तो नींद ठीक से लेना कितना ज़रूरी है एग्जाम के समय में, मैं चाहूँगी इस बारे में ज़रूर बताएं आप।
नींद जो है वो बहुत ज़रूरी है, तो नींद को कम करने के लिए आर्टिफ़िशियल तरीकों का ना उपयोग करें। जितना टाइम ज़रूरी है सोने के लिए, सो के उठने के बाद अगर आप फ्रेश नहीं फ़ील कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी को रेस्ट चाहिए और आपकी बॉडी को अगर रेस्ट नहीं मिलेगा तो आप जो पढ़ेंगे वो आप रिटेन नहीं कर पाएँगे। एक तो उसमें आपको टाइम ज़्यादा लगेगा, वो आपका वहम है कि मैं सोया नहीं, मैंने उतना टाइम बचा लिया, लेकिन जो टाइम आपने बचाया है वो आप कहीं और वेस्ट कर देंगे, वो ज़्यादा एफर्ट लगाएँगे, उतना रिटेन नहीं कर पाएँगे, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए स्लीप प्रॉपर रखें, हेल्दी रहें, हेल्दी हैबिट्स, ईटिंग हैबिट्स रखें, अपनी खाना पीना ढंग का रखें, तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा एग्ज़ाम्स में।
यकीनन आपको सभी चीज़ों का संतुलन बनाते हुए और इस एग्ज़ाम की पारी को खेलना है।
बिल्कुल।
तो अब अगर हम बात करें प्रीति जी कि टीचर्स, एडुकेटर्स और स्कूल की क्या भूमिका है इस एग्ज़ाम के समय में सभी विद्यार्थियों को ईज के साथ आगे बढ़ाने के लिए, क्या कहेंगी?
जी। इसमें मैं ये कहना चाहती हूँ कि जैसे फैसिलिटेटर, टीचर जो है एक फैसिलिटेटर का रोल करते हैं और हमारे देश में गुरु का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
जी।
तो एक कोच, टीचर जो है एक कोच हो जाते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा उनका अपना अनुभव होता है, उन वो अनुभव जो है प्रेरणा के रूप में दे सकते हैं अपने विद्यार्थियों को। तो वो ये बता सकते हैं उनको गोल सेटिंग के लिए, जैसे अभी स्वाति मैम ने बताया टाइम मैनेजमेंट, तो ये टाइम मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइजेशन स्किल बहुत सारे बच्चे नहीं जानते हैं खुद से। तो यहाँ टीचर का रोल आ जाता है हर एक सब्जेक्ट में कि किस तरीके से वो टाइम मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं अपने प्रायोरिटाइजेशन। जैसे अभी मैंने बात किया था योगा का, अब बच्चे योगा तो सीखते हैं लेकिन वो डेली प्रैक्टिस नहीं करते, तो वहाँ योगा टीचर जो हैं उनको महत्व बताएँगे कि आपको कैसे इसको रिलैक्सेशन में आपका फ़ायदा करेगा। तो हर टीचर अब बच्चे को अपने अपने विषय पे मोटिवेट कर सकता है और इस तरीके से उनको बहुत फ़ायदा होता है। उसी तरीके से जो स्कूल काउंसलर होते हैं वो school counsellor time to time orientation programme, workshop ले सकते हैं, तो उससे उन बच्चों को आगे एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है कि कैसे अलग-अलग दिशा में जा सकते हैं। अब जैसे हमारे एग्ज़ाम वॉरियर किताब में ये लिखा हुआ है एक मंत्र कि India incredible you know explore, तो हमारे टीचर ही बच्चों को एक्सप्लोर करा सकते हैं एक-एक विषय के लेके कि कितना ज़्यादा हमारे हर विषय जो है और किस तरीके से विकसित हो रहा है हमारे देश में। तो ये टीचर का रोल हो जाता है और वो टीचर उनको करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी बता सकते हैं कि अगर बच्चे जो हैं वो थोड़ा सा चिंता करते हैं कि हमारा अगर नाइन्टी फाइव परसेंट नहीं आता है तो हम कैसे परफॉर्म करेंगे। तो एक टीचर जो है वो बहुत सारे करियर अपॉर्चुनिटी बता सकता है, हर एक आप स्किल से और हर एक आप अपने ग्रेड से आप आगे बढ़ सकते हैं। तो इससे बच्चों को बहुत मोटिवेशन मिलेगा।
यकीनन अब हम टीचर्स और एजुकेटर्स के बारे में यहाँ चर्चा कर चुके हैं स्वाति जी। पेरेंट्स की भूमिका भी बहुत अहम रहती है इस परीक्षा के समय में। क्या कहना चाहेंगी आप, क्या संदेश देंगी उन सभी अभिभावकों को जो आज हमें इस कार्यक्रम में सुन रहे हैं?
देखिए, जो अभिभावक हैं वो पहला स्कूल देते हैं बच्चे को, पहली शिक्षा जो है वो घर से प्रारंभ होती है। तो जो भी बच्चा सीखता है घर से वो उसके लिए परमानेंट होता है। तो हमको यहाँ पे स्पेशली एग्ज़ाम पीरियड में बच्चे के लिए एक अच्छा एटमॉस्फेयर देना है, लाइवली एटमॉस्फेयर। बच्चा ऑलरेडी टेंस्ड है तो उसको टेंशन हम, हाँ, बहुत नेचुरल है कि बच्चा टेंस है तो हमें भी उसके लिए टेंशन होता है, हमारे अपने अलग टेंशन्स हैं। तो ज़रूरी है कि हम अपने जो टेंशन्स हैं वो ट्रांसफ़र ना करें हम अपने बच्चों के ऊपर, और बार-बार उससे उसकी तैयारी के बारे में पूछें, उससे कहें कि उसने पढ़ा नहीं है, ये सब ना करें। वो उसके लिए एक हेल्दी एटमॉस्फेयर क्रिएट करें, उसकी फूड हैबिट्स पे ध्यान दें कि वो प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड खा रहा है, नहीं खा रहा है, प्रॉपर उसकी स्लीप है या नहीं हो रही है। एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि पेरेंट्स को थोड़ा-सा ये चीज़ अवॉइड करना चाहिए कि वो अपने बच्चे को दूसरों से बच्चों से कंपेयर ना करें, क्योंकि जो बच्चा है वो यूनिक है अपने आप में, हर एक हर एक इंडिविजुअल यूनिक है, उसकी अपनी एक अलग कैपेबिलिटीज़ हैं। तो उसको पहचानने में उसकी हेल्प करें और उसके हिसाब से जो गोल सेट करे वो, वो उसके लिए रियलिस्टिक होना चाहिए। और साथ ही ये भी ध्यान देना चाहिए कि अगर बच्चा नहीं बोल रहा है और उसके अंदर कुछ चेंजेस आ रहे हैं, बिहेवियरल चेंजेस, और वो ना वो अपने साथियों से बात कर पा रहा है उन बार उन सब के बारे में, ना वो पेरेंट्स से बात कर पा रहा है, तो वो सिग्नल्स हैं। तो ये कुछ सिग्नल्स हैं जैसे कि लैक ऑफ स्लीप है, या फूड हैबिट्स एकदम से चेंज हो जाना है, या ये है कि बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो गया है, गुस्सा हर बात पे बहुत गुस्सा आ रहा है, चिड़चिड़े हो गए हैं, खाना कम हो गया है, विड्रॉल सिम्टम्स हैं कि कमरे में अकेले पड़े रहना अच्छा लगता है।
जी।
अगर ये सब सिम्टम्स दिख रहे हैं पेरेंट्स को तो ये अलार्म्स हैं। इन अलार्म्स को इग्नोर ना करें। अगर नहीं हेल्प कर पा रहे हैं तो प्रोफेशनल हेल्प के लिए जाएं। तो चाहे स्कूल में अगर काउंसलर अवेलेबल है तो उनसे बात करें, अदरवाइज़ प्रोफेशनल हेल्प के लिए मैं कहूँगी कि बिल्कुल इग्नोर ना करें।
बिल्कुल। तो देखा आप सभी ने कि कैसे परीक्षा के समय जो तनाव आ रहा है उसको दूर करना है और हमारे दोनों ही अतिथियों ने जो भी आपसे मूल मंत्र एग्जाम वॉरियर किताब के जरिए आज यहाँ से साझा किए हैं, मुझे यकीन है कि आप सब उनको अपनाएंगे और परीक्षा की इस पारी को बहुत अच्छे से विजयी होकर सफलता प्राप्त करेंगे। आप दोनों का स्टूडियो तक आने के लिए और अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
और यहाँ मैं आपको सभी को याद दिलाना चाहूँगी कि आने वाली 27 जनवरी को आदरणीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी देश भर के सभी विद्यार्थियों से, अभिभावकों से, टीचर्स और एडुकेटर्स से परीक्षा पर परिचर्चा करने वाले हैं, जिसको आप लाइव देख पाएँगे दूरदर्शन पर, ऑल इंडिया रेडियो पर आप सुन पाएँगे और NCERT के यूट्यूब चैनल पर, पीएम ई विद्या के सभी 12 चैनलों पर लाइव प्रसारण इस कार्यक्रम का रहेगा। तो ज़रूर सुने और भागीदारी बने परीक्षा पे इस परिचर्चा की। नमस्कार।